Hello friends, welcome to my channel. मैं प्रीति और आज हम बनाने जा रहे हैं मकर संक्रांति स्पेशल में उड़द दाल और चावल की Khichdi, और जिसको बनाना बहुत ही शुभ माना जाता है और टेस्टी होने के साथ साथ हेल्दी भी है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। उड़द दाल की Khichdi बनाने के लिए मैंने लिया है एक कप चावल। एक कप चावल, आप कोई भी चावल ले सकते हैं, और आधा कप मैंने लिया है उड़द की दाल। उड़द की दाल जितना चावल उससे आधा हमने उड़द की दाल ली है। और इसको हम एक साथ मिक्स करके और दो से तीन बार अच्छे से पानी से साफ़ कर लेंगे। अब मैंने इसको अच्छे से तीन बार पानी से वॉश करके अच्छे से साफ़ कर लिया है। तो चलिए अब बनाना स्टार्ट करते हैं। गैस पे रखा है मैंने कुकर और कुकर को थोड़ा गर्म होने देंगे। और कुकर गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे हम तेल। मैंने इसमें डाला है दो बड़े चम्मच तेल। और तेल थोड़ा गर्म हो जाए तब हम डालेंगे सूखे मसाले। और सूखे मसाले में मैंने लिया है आधा छोटा चम्मच जीरा और बड़ी इलायची, दालचीनी, दो से तीन लौंग और आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और हींग, एक पिंच हींग लेंगे हम, तेज़पत्ता और पाँच से छः लहसुन की कलियाँ जिसको बारीक काट लिया है मैंने। और तेल गर्म हो गया है। अब इसमें डालेंगे हम सबसे पहले सूखे मसाले और सारे सूखे मसाले एक साथ हम डाल देंगे इसमें और इसको थोड़ा रोस्ट करेंगे। जब ये तड़कने लग जाए तब हम डालेंगे इसमें लहसुन और साथ में डाल देंगे प्याज, एक प्याज जिसको हमने पतला पतला काट लिया है। अब इसको हम हल्का सा भूनेंगे एक से दो मिनट। बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है, बस इसका कलर थोड़ा चेंज हो जाए, बस उतना ही फ्राई करना है। और साथ में डाल देंगे एक पिंच हींग। प्याज थोड़ा भुन गया है, इसमें डाल देंगे एक कटा हुआ टमाटर, हरी मिर्च, दो हरी मिर्च काटी है मैंने। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और उसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। और मैं इसमें डालूंगी वन एंड हाफ स्पून नमक और हाफ टेबल स्पून डालेंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर।
और इसके अलावा और कोई मसाला इसमें नहीं जाएगा। और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। और जब टमाटर थोड़े से गलने लग जाए तब हम इसमें डालेंगे दाल चावल। अब टमाटर गल गए हैं, अब हम डाल देंगे दाल चावल एक साथ। और इसको हमने एक से दो मिनट तक फ्राई करना है, इसमें थोड़ा भूनना है। इससे हमारे चावल बहुत ही अच्छे बनते हैं, टेस्ट में भी और खिले खिले। एक से दो मिनट तक इसको हमने फ्राई कर लिया है। अब इसमें डालेंगे हम पानी। पानी इसमें हम डालेंगे दो कप। एक कप चावल और हाफ कप दाल थी तो उस हिसाब से मैंने इसमें दो कप पानी डाला है। अगर आप थोड़ा गीली Khichdi चाहते हैं तो आप आधा कप पानी और डाल दीजिएगा, यानी कि ढाई कप पानी डालिएगा। मैंने इसमें दो कप डाला है। अब इसे मिक्स करके हम अच्छे से और कुकर का ढक्कन लगा देंगे और तीन सीटी आने तक वेट करेंगे। तो फ्रेंड, तीन सीटी आने के बाद इसकी स्टीम अपने आप निकल जाने दीजिएगा। और इसकी स्टीम निकल चुकी है तो चलिए इसको चेक कर लेते हैं। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और हमारी उड़द दाल की Khichdi रेडी है। तो चलिए इसको सर्व करते हैं। और फ्रेंड्स, मकर संक्रांति में इसको आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही अच्छी बनती है। और अब इसमें डालेंगे हम ढेर सारा हरा धनिया। हरे धनिया की पत्ती से गार्निश करेंगे और हमारी उड़द दाल और चावल की Khichdi बनके रेडी है। और इसके साथ आपको कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं, बस एक चम्मच देसी घी के साथ इसको सर्व करिएगा गर्मा गर्म। और इसको ट्राई ज़रूर करिएगा। आई होप आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।